गुड मॉर्णिंग इस्ट्वेंट्स आज हम बात करेंगे कॉंटेक्ट और नॉन कॉंटेक्ट फोर्सेस की ओके इसे फोर्सेस एक्ट अने पर ही एक्जर्ड करते हैं ऐसे फोर्सेस जैसे कि अगर तुम्हें पानी की बाल्टी उठानी है अगर आपको अपना स्कूल का बैग उठाना है तो इसके हैंडल पर फोर्स आपको लगाना होगा जब हैंडल को कीच होगे तो हैंडल बैग से अटैच हो बैग भी पिक हो जाएगा आप उठा सकते हो तो हम क्या है इसमें कॉंटक्ट कर रहे हैं यह कॉंटक्ट फोर्स है मीन्स हमने बाल्ती के हैंडल को जँँआ बैग के हैंडल को जँँआ तो हमने जब कॉंटक्ट किया हमने कॉंटक्ट किया तो यह फोर्स एप्लाई होगा अब दिखें, तो forces that act only when there is physically contact, physical contact होता है, two interacting objects are known as contact force, मतलब दो object आपस में एक दूसरे जो टच कर दिया, हमारे हाथ ने bucket के handle को touch किया, तो force लगा, same, back के handle को भी हमने touch किया, तो force लगा, मेंस दौरों आपस में हमारा हाथ और school का back का handle, जब एक दूसरे contact में आया है, तो force अपलाए हुआ, तो muscular force and frictional force are to example of contact force, तो muscular force जो हम हाथों से उठाते हैं, हाथों का पैरों से kick करते हैं, किसी ball को यह muscular force है, और example है, contact force का, दूसरे frictional force, जैसे कि माल ली से हम जूतों से चलते चलते दोड़ करके आते हैं, तो हम उसे चलते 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 हैं, धीमे धीमे फिर हम रुख जाते हैं, friction जाते हैं, तुमने एक ball throw की, ball ऐसी जगे throw की, जहां जगे plane नहीं है, थोड़ी उची नीची है, over cover type में मिट्टी, कह सकते हैं, simply, जो proper plane नहीं है, तो वहां वो ball जहां दूर तक नहीं जाएगी, क्योंकि वो friction कम है, वो tiles के विज़े से, ओके, तो और हम आगे इसके आगे बात करती हैं, few other forces है, that can also act an object, even a object are not in contact, मतलब बहुत सरे ऐसे forces भी हैं, जो बिना चुए, दूर से ही उसको attract करेंगे, यह उस पर force apply करेंगे, यह force, इससे force, non-contact force कराते, example, gravitational force, यानि कि अर्थ, हमारी प्रत्वी दूर से किस चीज़ को खीच रही होती हैं, जैसे हम पत्थर, stone, पत्थर को उपर फैंकने एक process करें, तो थोड़ी दूर तो उपर जाता है, यह वापस आने लगता है, अर्थ की अगर यह अर्थ प्रत्वी ना खींच रही होती हम फैंकते हैं, पत्थर ऊपर जाता, और ऊपर जाता और इतना ऊपर जाता कि कभी बापस ही ना आता, okay students, but ऐसा अर्थ जो है, उसका जो gravity का जो force है, gravitation force कहते हैं, वो ऐसा नहीं करने रहाता, magnetic force, चुमबक, किसी भी iron piece को attract क electrostatic force, यह भी electrostatic electric wire से लेक्टरी जाता, तो हाँ भी एक field बनता, तो electrostatic force बनता, okay, तो यह example है थो, when we put a magnet, magnet close to a pin, lying on a smooth table, table pin लगे हुई है, okay, उस pin के पास जब magnet ले जाते हैं, तो pin start sliding towards the magnet, तो pin जो है, में तरक दम आने लगती है, okay, जबकि magnet को contact में भी लाते हैं, even when the magnet is not in contact contact में नेंगे magnet, फिर भी iron को खीच रही है, तो यह example है, non-contact force, बिना contact किये ही, किसी चीज़ पर force लगा लेना, उसको अपनी तरफ खीच लेना, force, non-contact force कलाता है, और इसका एक example magnetic force है, दूसरा example इसका gravitational force है, यह जो है, भी हमने आपको बता आया, okay, और भी non-contact forces के examples हैं, वो जैसे कि जमीन पर गिरती है, कोई भी चीज गिरती है, तो gravity के विज़े सही, इसका examples है, okay, students, तो अब यह और हम detail में, हम types of forces में पढ़ते हैं, okay, types of forces में सबसे पहले हम पढ़ते हैं, gravitational force, okay, students, इसके बाब, magnetic force, यह है, magnetic force, then, यह lactostatic force, and muscular force, okay, students, तो और frictional force, यह forces के बारे में हम cult detail में पढ़ेंगे, okay, students,